सर्दियों में कढ़ाई से निकला गर्मा गर्म नाश्ता खाना किसको नहीं पसंद, और ऊपर से ये बरसात का सितम जो चाहे अनचाहे हमें कुछ चटपटा गर्मा गर्म खाने को मजबूर कर ही देता है। पकोड़े, समोसा, कचौरी ये सब तो हमने बहुत खा लिए, तो आज हम कुछ ऐसा बनाएंगे जो झटपट बन भी जाए और हमें भी ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। इसलिए आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ आलु कोफ़्ता की रेसिपी, जो एक बार बनाकर खा लेंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे। तो चलिए ये सुपर टेस्टी आलु कोफ़्ता बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरी ऐसी और भी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें ताकि मेरे नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। आलु कोफ़्ता बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने चार बड़ी साइज के उबले हुए आलू लिए हैं। तो मैंने आलू को कुकर में डालकर इन्हें तीन विसल में पका लिया है, क्योंकि आलू साइज में बड़े हैं तो अब ये काफ़ी अच्छे सॉफ्ट कुक हो गए हैं। यदि आप छोटे आलू का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनमें सीटी कम लगाएं। अब सबसे पहले इन आलूओं को हम मैश करेंगे। तो मैश करने के लिए एक बोल में एक एक आलू रखकर इस तरह मैशर से मैश कर लें, या आप चाहें तो इसे हाथों से भी तोड़ सकते हैं। इसमें थोड़े मोटे चंक्स रहेंगे तो वो खाने में अच्छे लगेंगे, इसलिए फाइन मैश करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से मैंने आलू तैयार कर लिए हैं। अब हम एक कढ़ाई के अंदर दो से तीन चम्मच तेल गरम कर लेंगे। अब जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसके अंदर कुछ खड़े मसाले डालेंगे। वैसे बहुत ज़्यादा मसाले भी इसमें नहीं जाते हैं, इसलिए ये आलु कोफ़्ता खाने में भी अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच राई, या आप चाहें तो सरसों का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच डालेंगे जीरा, एक चौथाई छोटा चम्मच डालेंगे हींग, और तीनों को कुछ सेकंड के लिए पका लेते हैं। तो अच्छी खुशबू मसालों में से आने लगी है। तो अब इसमें डालेंगे एक बड़ी साइज का मोटा कटा हुआ प्याज। प्याज को थोड़ा मोटा ही काट कर लें और इसी के साथ हम एक से दो हरी मिर्च भी काट कर डाल देंगे। एक बड़ी चम्मच मैंने अदरक और लहसुन को इस तरह से क्रश करके लिया है। तो छः सात लहसुन की कलियां थी और आधा इंच अदरक का टुकड़ा था। अब इन तीनों चीज़ों को भी हम कुछ सेकंड के लिए पका लेते हैं। हमें इसमें प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस ये हल्का ट्रांसलूसेंट हो जाए उतना ही इसे पकाना है। तो इसके साथ साथ तब तक ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च भी पक जाएंगे। तो एक मिनट में ही प्याज कुछ इस तरह का दिखाई देगा और साथ ही हरी मिर्च, अदरक और लहसुन भी पक जाएंगे। तो इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप कटे हुए काजू, साथ ही ऐड करेंगे एक चौथाई कप किशमिश और अब कुछ सेकंड के लिए इन्हें भी पका लेते हैं। तो ये ड्राई फ्रूट्स आप ज़रूर से इस्तेमाल करें, क्योंकि जब कोफ्ते की स्टफिंग में ये ड्राई फ्रूट्स खाते हैं तो काफ़ी अच्छे लगते हैं।
तो कुछ सेकंड के लिए हमने इन्हें भी पका लिया है। अब इसमें हम डालेंगे पाउडर मसाले, जिसमें लेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर, साथ ही ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच गरम मसाला। अब इन्हें भी 20 से 30 सेकंड के लिए पका लेते हैं तो मसालों में कच्चापन नहीं रहेगा और इनका बढ़िया टेस्ट भी आएगा जब हम इस स्टेज पर इन मसालों को अच्छे से पका कर लेंगे। तो ये देखिए 20 से 30 सेकंड हमने मसालों को पका लिया है तो कलर भी इनका काफ़ी अच्छा हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप उबले हुए मटर, साथ ही इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच पिसी हुई चीनी, या आप साबुत चीनी भी ले सकते हैं, बस उसे अच्छे से डिज़ोल्व कर लें इस स्टफिंग के अंदर। स्वाद के अनुसार मैंने नमक ऐड कर लिया है और एक बार फिर हम एक मिनट के लिए सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी अब स्टफिंग ऑलमोस्ट तैयार है। तो लास्ट में हम इसमें डाल देंगे ये उबले और मैश किए हुए आलू। अब आलू डालकर इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सारी चीज़ों के साथ। तो इस स्टफिंग का जो टेस्ट होता है वो थोड़ा सा चटपटा सा होता है, जो खाने में काफ़ी अच्छा लगता है। साथ ही इसमें काजू किशमिश की जो बाइट आएगी ना, वो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगने वाली है, तो वो आप ज़रूर से इस्तेमाल करें। लास्ट में मैं कुछ बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालकर एक बार फिर इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। इस स्टफिंग से हम कोफ्ता तो बना ही सकते हैं, इसके साथ साथ आप चाहें तो ये स्टफिंग समोसों में भरकर समोसे भी तैयार कर सकते हैं। इस तरह के समोसे भी खाने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। स्टफिंग हमारी तैयार है तो एक प्लेट में निकाल कर मैं इसे अच्छे से फैला देती हूँ ताकि ये अच्छी ठंडी हो जाए। अब यहाँ पर स्टफिंग जब तक ठंडी हो रही है हम बैटर बनाकर तैयार कर लेते हैं कोफ्तों के लिए। तो इसके लिए एक मिक्सिंग बोल के अंदर हम डालेंगे डेढ़ कप बेसन। आप मोटा या बारीक किसी भी तरह के बेसन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे चुटकी भर हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। बाकी इसमें कोई भी मसाले नहीं जाएंगे क्योंकि स्टफिंग में ऑलरेडी मसाले हैं। अब पहले थोड़ा पानी डालेंगे और इसे एक विस्कर की सहायता से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहें। और एक बार मिक्स करने के बाद, क्योंकि बैटर अभी थोड़ा गाढ़ा है तो इसमें थोड़ा पानी हम और ऐड कर लेंगे और एक बार फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो बैटर है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा रनी भी नहीं होना चाहिए। तो अच्छे से हैंडल कर पाएँ हम बैटर को। और साथ ही जब कोफ्तों पर इनकी कोटिंग हो तो वो भी ज़्यादा मोटी ना हो और बहुत ज़्यादा पतली भी ना हो। तो इस तरह के कोफ्ते खाने में अच्छे लगते हैं। तो ये अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। थोड़े पानी की मुझे कमी लग रही है तो थोड़ा सा पानी मैं और डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ।
बैटर बनाकर हमने तैयार कर लिया है और अब बैटर है वो अच्छे से सेट हो जाए, इसके लिए हम इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तब तक जो स्टफिंग हमने प्लेट में डाली थी वो भी ठंडी हो चुकी है तो अब इसकी गोल बॉल बना लेंगे। तो कोफ्ते आप बड़े, छोटे आपको पसंद आते हैं, उसके अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो ये मैंने मीडियम साइज़ के कोफ्ते बनाए हैं तो सारी स्टफिंग से इसी तरह से गोल बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमने स्टफिंग से सारी गोल बॉल बनाकर तैयार कर ली है और बैटर को भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट बैटर बनकर तैयार हुआ है, ना ही ये ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ये ज़्यादा पतला है, अच्छे से ये फूल कर सेट हो गया है। तो लास्ट में हम इसमें डालेंगे सोडा। तो चुटकी भरी सोडा ऐड करेंगे, ज़्यादा सोडा ऐड नहीं करना है, नहीं तो कोफ्ते ज़्यादा मात्रा में ऑयल को अब्जॉर्ब करने लगेंगे। तो चुटकी भर सोडा डालकर इसके ऊपर थोड़ा सा डालेंगे पानी ताकि सोडा अच्छे से इस बैटर में मिक्स हो जाए। तो ये बैटर बनकर तैयार है और इधर कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था, तो एक टूथपिक से इसे भी चेक कर लेते हैं। तो चाहें तो आप बैटर गिरा कर भी इसे चेक कर सकते हैं। तो टूथपिक में हल्की बबल्स निकलने लगे हैं, तो बस तेल है वो हमें मीडियम हॉट चाहिए। अब हम एक जो गोल बॉल हमने बनाई थी उसे डालेंगे इस मिक्सिंग बोल में जिसमें हमने बैटर तैयार किया है। और बैटर के अंदर इसे डीप करके चाहे तो किसी चम्मच से आप डाल सकते हैं या फोर्क से डाल सकते हैं या फिर हाथ से भी डाल सकते हैं। जब डालेंगे तो इस तरह से ये थोड़ा बहुत जो बैटर होता है वो साइड में गिर ही जाता है, तो इसकी कोई टेंशन नहीं है, ये भी क्रिस्पी हो जाएँगे। तब हम कढ़ाई से निकाल लेंगे और फिर इन्हें अलग से खाएँगे, तो ये भी खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे। तो बीच बीच में चलाते हुए हम कोफ्तों को अच्छा क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो हमें बस ये ऊपर का बैटर ही पकाना है क्योंकि अंदर की स्टफिंग तो पहले से ही पकी हुई है। तो बैटर को ऊपर अच्छे से पका लें। अब यदि आप इन कोफ्तों को लेट सर्व करना चाहते हैं लेकिन पहले से ही तैयार करके रखना चाहते हैं तो आप इन्हें हाफ फ्राई करके रख लें और जब इन्हें सर्व करना चाहें तो अच्छे गर्म तेल में इन्हें फ्राई कर लें। जल्दी से ये फ्राई हो जाएँगे और डबल फ्राई करने से इनकी ऊपर की जो लेयर होगी वो और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगी। तो ये एक बैच हमने फ्राई करके तैयार कर लिया है और अब इसी तरीके से हम दूसरा बैच भी फ्राई करके तैयार कर लेते हैं, क्योंकि एक साथ हम सारे कोफ्ते नहीं डालेंगे क्योंकि आपस में चिपक भी जाते हैं। तो इस तरह दो बैचेस में हमने इन्हें फ्राई कर लिया है। तो ये हमारे ऊपर से क्रिस्पी अंदर से चटपटी स्टफिंग वाले कोफ्ते बनकर तैयार हैं। ये सेकंड बैच भी हम निकाल लेते हैं प्लेट के अंदर। और कोफ्तों के साथ यदि हरी मिर्च हो तो खाने में और भी मज़ा आता है। तो ये थोड़ी सी हरी मिर्च भी मैं फ्राई करके ले रही हूँ, तो इन्हें भी हम कोफ्तों के साथ सर्व करेंगे तो खाने में बहुत अच्छी लगेगी।
और ये देखिए हमारे टेस्टी कोफ्ते बनकर तैयार हैं, जिसे मैंने हरी चटनी के साथ सर्व किया है। और ये देखिए हम तोड़ कर देखते हैं कितनी बढ़िया लग रही है इसकी स्टफिंग। तो काजू, किशमिश, मटर काफ़ी अच्छे लगते हैं खाने में। तो आप इसको हरी चटनी या टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। तो ज़रूर से आप ये कोफ्ते बनाएं और इस सर्दी के मौसम में इनका मज़ा उठाएं।
फ्रेंड्स, कैसे लगी आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करना, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।